हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा दो के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह चौबीस की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है सूर्य और छाया। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। सही विकल्प का चयन कीजिए। तो बच्चों, क्वेश्चन है, सूर्य हमें गर्मी और क्या देता है? खाना, रोशनी और रात। तो बच्चों क्या देता है? रोशनी। तो आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। नेक्स्ट है, सूर्य की जलती हुई गेंद के समान है। क्या सूर्य जो है कोयले की या फिर गर्म गैसों की या फिर कोई नहीं? तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, सूर्य गर्म गैसों की जलती हुई गेंद के समान है। नेक्स्ट है, हमारा सबसे नज़दीकी तारा है कौन सा? सूर्य, चांद या फिर बृहस्पति? तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, सूर्य। नेक्स्ट है, सूर्य छोटा दिखता है क्योंकि यह है क्या? छोटा, हमसे बहुत दूर या कोई नहीं? तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, हमसे बहुत दूर है। नेक्स्ट है, सूर्य पौधों की मदद करता है ऑक्सीजन छोड़ने के लिए, खाना बनाने के लिए या फिर ऊपर के सभी। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, ऊपर के सभी। नेक्स्ट है, सौरमंडल में कितने ग्रह हैं? तो बच्चों ऑप्शन है सात, आठ, दस। तो आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, कितने हैं? आठ हैं। तो बच्चों कौन कौन से हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। नेक्स्ट है, से निकलने वाले प्रकाश के कारण ग्रह चमकते हैं। किसके कारण? सूर्य के, चांद के या फिर बृहस्पति के? तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सूर्य के। नेक्स्ट है, बादल और वर्षा का निर्माण होता है किसकी वजह से? तारों की वजह से, सूर्य की वजह से या फिर चांद की वजह से? तो बच्चों किसकी वजह से होता है? सूर्य की वजह से। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। नेक्स्ट है, सौरमंडल में ग्रह की परिक्रमा करते हैं। किसकी? पृथ्वी, सूर्य, चांद। तो किसकी करते हैं? सूर्य की। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। अब है निम्नलिखित कथनों के लिए सही या गलत निशान लगाइए। छाया तब बनती है जब कोई वस्तु प्रकाश के मार्ग में आती है। तो बच्चों बिल्कुल सही बात है, तो यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। पृथ्वी के घूमने के कारण दिन और रात बनते हैं। तो बच्चों बिल्कुल, जब पृथ्वी अपनी एक्सिस पर घूमती है तभी दिन और रात बनते हैं। तो बच्चों यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। पृथ्वी 24 घंटे में अपनी धुरी पर एक चक्कर पूरा करती है। तो बच्चों ये भी सही है, यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। सूर्य पश्चिम में उगता है, तो बच्चों आप सब जानते हैं गलत है ये, किस में उगता है? पूर्व में। नेक्स्ट है, सूर्य पूर्व में अस्त होता है, तो ये भी गलत है, कहाँ पर अस्त होता है? पश्चिम में। नेक्स्ट है, ग्रहण एक प्रकार की छाया है। तो बच्चों बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। चंद्र ग्रहण चंद्रमा की सतह पर पृथ्वी की छाया है, तो बच्चों ये भी सही है। सूर्य ग्रहण पृथ्वी की सतह पर चंद्रमा की छाया है, तो बच्चों हाँ ये सही है।
जीवन कौशल, स्मार्ट या कह सकते हैं ग्रीन सिटी, परिवहन के साधनों में परिवर्तन। स्मार्ट या ग्रीन सिटी हरित शहर वे शहर हैं जो सबसे टिकाऊ जीवन शैली प्रदान या फिर प्रोत्साहित करते हैं, जिनमें प्रदूषण मुक्त पर्यावरण, अच्छी गुणवत्ता वाले पानी, पुनः चक्रण कार्यक्रम, पार्क, नियोजित शहर और पर्यावरण अनुकूल गतिविधियां शामिल हैं। बच्चों आप देख सकते हैं ये हरित शहर हैं, यहाँ पर बच्चों अधिक हरियाली है। नेक्स्ट है पर्यावरण पर बहुत कम प्रभाव डालने और हमारे शहर को हरित और स्मार्ट सिटी परिवहन में परिवर्तन करने के लिए परिवहन के तरीके को बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वायु प्रदूषण और ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का सबसे बड़ा स्रोत है। शहर में हमें निम्न परिवहन के साधनों का प्रयोग करने की आवश्यकता है। क्या-क्या? सीएनजी वाहन का यूज़ करना, सार्वजनिक परिवहन, मेट्रो ट्रेनें, पैदल चलना, साइकिल चलाना, कार पूलिंग। अब बच्चों नेक्स्ट है स्मार्ट सिटी परिवहन की विशेषताओं को दर्शाने वाले चित्रों की पहचान करें। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में आप देख सकते हैं यहाँ सड़कों पर क्या है, टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, हरी भरी है तो ये जो है स्मार्ट सिटी है, तो बच्चों यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। ऐसे ही बच्चों नेक्स्ट पिक्चर में हाईटेक सिटी है और चारों तरफ हरियाली है, तो यहाँ भी सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों यहाँ पर पार्क है, बच्चों यहाँ पर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, हाईटेक सिटी है, तो बच्चों यहाँ भी सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का यूज़ किया गया है, तो बच्चों ये भी क्या है, स्मार्ट सिटी है। नेक्स्ट पिक्चर में बच्चों आप देख सकते हैं यहाँ पर कचरा है, ऊबड़ खाबड़ जगह है, तो बच्चों ये स्मार्ट सिटी नहीं है, गंदगी है इसमें, तो बच्चों यहाँ पर क्रॉस मार्क करेंगे। नेक्स्ट बच्चों आप देख सकते हैं जितने भी व्हीकल्स हैं इन सभी में वाईफाई का यूज़ किया गया है, तो बच्चों और यहाँ साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर हरियाली है, तो बच्चों कैसी सिटी की पहचान है ये, स्मार्ट सिटी, तो बच्चों यहाँ पर सही का निशान लगाएंगे। संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें, परिश्रम करने से ही सब कार्य सफल होते हैं। खाने पीने में आज आप क्या लेंगे, मूंगफली, रेवड़ी, गजक, गुड़ पट्टी तथा तिलपट्टी इत्यादि का आहार में उपयोग करें। यह सब सर्दियों में शरीर के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। गतिविधि, गर्मी, सर्दी तथा बरसात के मौसम में पहने जाने वाले वस्त्रों में वर्गीकरण कर एक चार्ट बनाएं। आप इस कार्य में अपने अध्यापक तथा माता-पिता की सहायता ले सकते हैं। खेल, घर के अंदर खेले जाने वाला कोई भी खेल खेलें, जैसे कि चेस, कैरम बोर्ड, लूडो आदि। विशेष, कोरोना तथा अन्य किसी भी बीमारी से बचने के लिए चेहरे पर मास्क लगाएंगे, शारीरिक दूरी का पालन करेंगे और हाथों को सैनिटाइज करेंगे तथा बार-बार धोएंगे। अब है बच्चों दैनिक दिनचर्या। निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.